नमस्कार, मेरा नाम सोनुनाज है और हम आ गए हैं आधी साली जीला बहार बार लोग कोमेंट करकर के यह बात पूछते हैं पता नहीं है कहीं आदम हैहीं मेरे पासपाइशा नहीं है सुधीर सर मदद करिए सोनुनाज पोई उपाय बताएए बिना पाइसा करें एक थिए लेकिन हम कॉमेंट में रिप्लाइड दे दियेते बोले थे की जमीन है लेकिन मेरे पास्पैसा नहीं है तो ने करते हैं तो आधा दी पर अभी कर सकते हैं तो यह बिजनस ऐसा है कि बिना पैसा कावी जो है आप किसी का बकड़ी लेके सिर्फ चड़ा के जो है वहां मंतली वेसिस पे काम करके पैशा कमा सकते हैं उन्भाई के लिए यही है मिसन कि आप ले लीजिए कहीं से बटईया और बकड़ी पालन करिए अगर लेने में दिक्कत हो रहा है तो हमसे संपर करिए लेकिन आज हम हैं और बैसाली में यह देशरी पंचाय थे देशरी ब्लॉक है देशरी यहां रेलवे स्टेशन भी है और यह जो फर्म देख रहे हैं महाच चार महिनों का फर्म है तो हम यह नहीं बोलेंगे कि कितना कमाई होता है कितना इनके पास नौलेज है कहां कि दो साल तक तो आदमी सी यह करते थे उसको लगाते थे स्टार्ट करते थे तो मझा आता होगा वहां पे भहुत हुआ प्ड़ा नदे और रस्ट में आपना तरह उसका कुस्वुकुस आलग होता है कहीं भी कितना भी कमा लेजिव लोट को तो आप आपे। आना है जी क्रोना कामार था सब्सक्राइब करने वाले जो होते हैं कहीं भी कुछ करके काम कर सकते हैं कमा सकते हैं इनका फर्म जो है कि आप देखी एक दम छोटा साहे और जो है कि कई लोग ये भी है जो साइकिल पे या किसी तरह का जो नहीं कि रोज़गार अपना कर रहे हैं 1500 कमाना आजके लिए आम बात है लेकिन यह देखा जाता प्रयासरत है कि आप नजदीक के बकडी खरीदे बार बार लोग मैसेज करते हैं कि बकडी कहां से खरीदे नहीं लिखते हैं तो हम उनको बोलते हैं कि अपने चाचा जी के नजदीक में या किसी से पता लगा लिजे कि बकडी पालन कहां पे हो रहा है वहां से जो है कि नजद बखड़ी लेंगे तो दो काम होगा कि एक तो आपका पैसा कम खर्च होगा और उसके बाद जो है आपको आसानी से कम दाम में और वहां की लोकल बखड़ी मिल जाएगी यह आप देख सकते हैं कि यहां पे एक दम छोटी-छोटी बखड़ी सब यह सब खड़ीदा हुआ है ब बजन होगा 14-15 किलो खासी भी साथ में डाल दी है कि कुछ समय से वह दो मिला था तो डाल दिया है और जिसे लोग पूछते हैं कि बखड़ी पालन में कई से फाइदा है कई से फैदा हैं बार बार ही बोदेंगे सिर्फ बखड़ी पालन से फाइदा नहीं है उसमें कई तर अगर कोई भी बखड़ी को आप अगर इतना छोटा भी मालीजे कि पंद्रासों में ले लेते हैं ना तो छो महीना बाद जो है कि तीने जार में बिक जाएगा ना असानी से अब लोग कोड़े में कॉमेंट करेंगे कि खर्चा तो 20 रुपया हम खिला देते हैं चोटी वाल सब्सक्राइब लेकिन बताया कि यहां पर फर्मिंग हो रहा है खास बात यहां पर यह देखने को मिला कि इनके पास जो चारा है वो कई भराइटी के हैं जैसा कि सुधीर सर पिछले में वीडियो में आप लोगों को बताया थे कि साथ दिन के लिए साथ भराइटी का जो है कि घास लगाया जाए तो मेरे ख्याल से अभी कितना भराइटी का है सर आपके पास मेरे पास एक दू तीन चार लग जाता है वक्रियों सर्म हमको मिक्स करके तो किलाना तो अभी मेरा स्टार्ट अप है अभी उसको डेडियों तरह टाइम लाएगा अभी लागा है तो खाने में लंसम तीन-चारा मनें तो आई जाएगा किलाने के लिए और कई लोग यह भी आवेस में आके हम बार बार बूलते हैं कि आवेस में आके कोई काम ना किजिए कई है कई हुआ कर लेंगे कई लोग बोलते हैं कि हम मेरे पास दूटा जमीन है दraf students Department BC कर आंफ़ कर शक्ते हैं जीत्रा में आप उसका खर्च करेंगे खिलाने मेंमें उस ससता में जो है की एक आदमी रखके और मोटा त दो जरूरी है कि आप गाओं में करें जहां चराइख बश्ता के पाद ऑप पो खांस ले लेड़े की लें ऋप्छा चारा कि रहां नहीं होता है आप बंद करके देख다 और झो हरा चारा सब्सक्राइब यहां पर आग रखा हुआ है लेकिन कभी-कभी यह नुकसान बन जाता है और खास करके जो भी बकड़ी पालक होंगे पुराने बकड़ी पालक वह इन चीजों को जान रहोंगे नुकसान कईसे करता है अब जब रात में टमप्रेचर डाउन होता है और यह कंटिनीव 24 घंटा यहां पर जलते रहता है maintenance जो है कि बना हुए रहता है तब जो है कि छोटी वाली बकड़ी जब इसको ठंडा लेगा तो यहां पर यह तापने आएगी और इसमें ऐसे खरा हो जाएगी और यहां से इसमें आग लएगा आग लएगा उसमें आप फर्म पर नहीं होते हैं फर पूरा नहीं खुलेगा और पूरा जल के हुँ मतलब की खतम होने का संबावना बना रहता है तो इन सब चीजों को थोड़ा सा ध्यान में रखे इसको जाली नुमा बना ले उसको घेड़ दे या बोड़ा न लगा अगर बोड़ा लगा तो इसको उससे दूर रहे दे रहने करते हैं यह उसके बाहर रहता है एक इस तरफ उस तरफ बीच में नहीं रखते हैं तो ही रखते हैं इसको अलग रखते हैं और दूसरा अभी तो ठंड का महल जा रहा है लेकिन माली जै कि जो बगड़ी पाला ने स्टार्ट कर रहे हैं या वीडियो हमारा दो महीना बात द देख रहे हैं तो यह इतना ही नीचा नहीं है फार्म फार्म जो है कि करीब बारा फीट उपर है लेकिन यह पांच छे फीट पे फॉल्स सेलिंग दिया गया है ताकि उपर का जो टमप्रेचर है वो नीचे ना सके और इस वाट का बॉल कई लोग बोलते होंगे कि भाईया म अब बल्ब को आप जला सकते हैं तमपरेचर मेंटेंड कर सकते हैं अभी जो यहां पर जो बिजली लगा है सर आपके तो कैसे यूनिट उठता है उसका क्रीसी वाला है क्रीसी का जो यूनिट उठेगा वही आगा कि इतना यूनिट हो गाए बहुत लोग जानते भी ने क्र मेरे हां तो सहर में लगता है कि 6-7 रुफे यूनिट लगा हुआ है उसका तो मतलब क्या होता है क्रिसी के लिए कहीं लोग वीडियो में बोलते हैं कि इतना बॉल जो जला रहे हो तो कहीं बाइपास तो नहीं न कर दिया है अगर माली यह घर पे इतना बॉल जला रहे हैं दस को बॉल जला रहे हैं तो दस को बॉल का हो गया एक हजार तो एक घंटा में आपका एक ही नहीं तो श्री प्रव जब मौसम ठंड़ा रहे है उसे जला यह नहीं तो अपना देशी जुगा राग जला कि जिए और सब दिन ठंड़ा नहीं रहता है तीन महें अभी खाना म बच्चे को बचाना बहुत जरूरी है बक्री जो पेसाप करता है और जो अमोनिया गैस बनता है तो बच्चे को यह सहने पाएगा इसके लिए इसको थोड़ा हाइट जरूरी है या तो हाइट रखे या फिर अलग वेवस्ता के लिए कई-कई बार तो इतना ना हाइट कर दिजिएगा कि सला कूद भी ना सके आदमी तो देंजर हो जाता है बकडियों के लिए इसको हम एक धड़ी लाके इसको बहे करेंगे अब मेरा कहना यहीं रहता है कि हम आप लोग को वीडियो वनाने के साथ साथ जोए कि जागरुकता भी बना सके जागरुक भी कर सके तो मेरा जगी आप जीछा की हमारे मानने सुधीर सर बताते हैं तीर यह जो भूणसा होता है जहिते हैं रहले जाते जिए जए अब वीडीयों जो है सुकर आप मिला हो गया और दाल गएसे से कई頻道 को कैसे आने मिश्रन करके बनाए जाए किसे उसका फीड मतलब जरूरी जो कि हमको एक किलो का डोज है तो क्या क्या हम को चाहिए उस टाइब का सूखा चाड़ा के लिए सर एक बनाए थे अभी वीडियो तो उस पे आप कुछ की अपने फार्म पर नहीं सर जो वीडियो बनाए अभी बना है मतलब दोसपता प बनाना है तो चार के जी मकई चार के जी दाल चुनी जो कोई भी आपके पास और दो के लिए उसमें अपने इसाफसे तरह नमक मिला दने के लिए तो मैं वही फीड़ा भी मेरा चल ला है अभी जो मेरा खतम होगा तो फिर नया वाला फीडम बनाएंगे जो मिक्षर और खल इनका तंबू अलग तंबू नहीं है इनका थोड़ा सा बना हुआ है मजबूत और यह आप देख सकते हैं ठंड के दिन में जीसा की बता रहे थे कि बहुत बच्चा का नुकसान हुआ है और क्यों बच्चा मरा था जरू समय चार बच्चा मात्र चार मरा है ज्यादा नहीं सब्सक्राइब देख सकते हैं यहां पर इसको दोरी टोकरी मौना भी बोला जाता है यह कितना दिन पुड़ाना है सर बहुत पुराना हो गया इसको अभी हम यूज में ले रहे हैं बच्चा डखने के लिए और इसमें हम देख रहे हैं कि गोबर का पुड़ा लेप लगा ह आप लगा है अब हमारे कई लोग बकड़ी पाला टोकड़ी रखते हैं चोटा वला हमारे हां भी चोटा वला है लेकिन यह टाइप का अगर आप खड़ी दिते हैं तो इसमें जो बच्चा रहता है चोटा हूँ आसानी से खरा होके मोमेंट कर सकता है घूम सकता है हम लोग अपने चोटे वाले टोकरियों में रखते हैं तो वह सहीं कि कुर के बच्टा हुआ रहता है और पूरे रहता है तो कई बार जो है कि लंगडाने लगता है सुबा तक इस टाइप का टोकरी हापे कितना है मिल जाता होगा इसका तो सब्सक्राइब कर देंगे तो फूजने में आसानी होगा जिस अरे बात हमको समझ में आया है कि मेरा आधाय लोग ऐसे बरवाद कर दिया है प्राइब करण के अड़ के में इसके अंदर रखेंगे और काटके खिलाएंगा जैसके मैं आगे से खिलाता हूं और आगे काट के दे रहां ठी रहों ऑई इस्से जादा डेवलेप्मेंट हो और यह ज्यादा डिवलेप्मेंट must a stud师 लोग बुजूर लोग बोलते हैं पी जिसको अगर बकडी खा गई तो फिर दुबारा फुजने में बहुत दिक्कत होता है और जिस पर चढ़ जाती है तो चढ़ता है वहाँ भी नुकसान खाता है वहाँ भी नुकसान फिर फुजने में दिक्कत होता है अगर आप काट के देंगे तो आसानी से फिर फुज पाए के लिए हमारा जो नंबर है बहत्तर साथ अंठानवे और सट शुच्यासी पे वाट्सअप करें कोर्सिस करेंगे कि आपका पूरा संपुन मदद कर सकें मिलते हैं नए जगह पे नए जनकारी के साथ तब तक के लिए जैहिंग जैभार।